Uttarakhand में कुंवर प्रणव चैंपियन को कौन ऐसा है जो नहीं जानता? पूर्व विधायक हैं खानपुर के, उनकी ही विधानसभा से कुछ लोग आज Uttarakhand भाजपा के प्रदेश कार्यालय पर पहुंचे हुए हैं उनकी शिकायत लेके। तो क्या उनकी शिकायत है और किस मुद्दे को लेकर के आज उन्होंने भाजपा प्रदेश अध्यक्ष से बात की है, उनसे जानते हैं। सर, आपकी क्या समस्या है और किस बात को लेकर के आप आज यहाँ पर आए हैं?
सर बात अभिषेक शर्मा है सर मेरी नाम।
पहले आपका नाम बताइए।
सर दरअसल बात यह है कि ये जो प्रणव सिंह है, ये प्रणव सिंह कुछ ज़्यादा बदमाशी कर रहा है, ज़मीनें कब्जा रहा है लोगों की। मेरी भी ज़मीन कब्जाई है उनने। सौ, दो सौ, चार सौ गुंडे लेके आता है, गोलियां चलाता है, गाड़ी लाता है अनसठ, बस वही ड्रामेबाजी चलती है उसकी। फिर
आपने क्या शिकायत की उनकी आज यहाँ पर भाजपा प्रदेश कार्यालय पर आए हैं आप?
अध्यक्ष जी को सारी बात बता दी हमने।
हाँ, तो अध्यक्ष जी ने क्या कहा?
अध्यक्ष जी ने कहा चलो मैं देखता हूँ, मैं देखता हूँ, मैं उनसे बात करता हूँ।
आपका नाम?
मेरा नाम नसीम रहमान है जी। मैं ऑल इंडिया जमीयत कस्सार से प्रदेश अध्यक्ष हूँ, मतलब मुस्लिम धोबी समाज से। हमारा धोबी घाट बना हुआ है मंगलोर रोड पे, तो उसमें मतलब जो धोबी घाट पक्का बना है सरकार ने बनवा के दे रखा है, और वहीं पे धोबी समाज के मकान भी बने और पट्टे भी है। तो ये 2008 मतलब उसमें तार-, आठ तारीख में आए और इन्होंने अपने समर्थकों के साथ में कहा कि धोबी घाट हमारा है, ये सारी ज़मीन हमारी तैंतीस तैंतीस के बीघा की, क्योंकि और भी लोग रहते हैं उसमें, तो कह रहे कि हमारी है। और वहाँ पे इन्होंने अपने ज़बरदस्ती लोगों से मतलब भैंसें वगैरह बंधवाई। हमने इसका विरोध किया और हमने बिल्कुल नहीं बन-, बंधने दी। पुलिस भी हालांकि मौके पर आ गई थी, पुलिस ने ही चैंपियन साहब ने जो कब्जा करवाया था, पुलिस ने हाथों हाथ मुक्त करवा दिया था। और हमने इनके खिलाफ फिर धोबी घाट पे प्रदर्शन भी करा हमारे समाज ने, और फिर सारे आदमी आगे। हालांकि ये जब हमने विरोध किया नहीं, इनके कहीं कहीं महीने से, कहीं कहीं महीने से इनकी ज़मीन ने कब्जा रखी, लेकिन जब मैंने विरोध किया तो सारे लोग इस समर्थन में आ गए, इनकी आवाज़ बुलंद करी।
कितनी ज़मीन है आपकी जो कब्जाई गई है?
मेरी दो ढाई ढाई तीन बीघे ज़मीन है, ढाई तीन बीघे ज़मीन है मेरी।
आपने चेयरमैन साहब को समझाया नहीं, आप तो उनकी विधानसभा के उनके वोटर हो।
मुझको पहले बुलाया था उन्होंने, मुझको बुला के कहने लगा कि मैं तुम्हारा जो खेत है, तुम्हारे खेत में मेरी कुछ ज़मीन चली गई। मैंने कहा ऐसे कोई वो चलता है क्या? उन्होंने कहा नहीं जी वो चली गई मेरी, पंद्रह सोलह बीस के करीब बताई थी उन्होंने। फिर मैंने कहा साहब अगर ऐसी बात है तो मैं तुम्हारी दे दूंगा, अगर तुम्हें ऐसा लगता है कि मेरी तरफ है तो मैं दे दूंगा, लेकिन ये जांच का विषय है। पटवारी जी को, कानून को जी को बुला कर हम इसे मपवा देंगे। हमने मपवाई भी, मपवाने के बाद भी एक बीघा कम है उसमें। फिर चैंपियन साहब ने अगले दिन मुझे फिर बुलाया, उसके दो चार गुंडे वहाँ बैठे हुए थे। मैं कहने लगे मुझे कि क्या कहते हैं साइन कर दे, ये कर दे, मामले को निपटा यार, रफा दफा कर। अरे मैंने कहा भाई जब इसकी ज़मीन है चैंपियन की, चैंपियन तो है नहीं है, परिणामों की ज़मीन है, जो परिणामों की जब ज़मीन है तो परिणामों के नाम होगी ना, तो मेरे पर मुकदमा कर दे यार, मैंने जब उसकी ज़मीन कब्जा रखी है। फिर कहने लगे कि यार ये वो, मैंने कहा मेरे से तुमसे बात नहीं होगी, मेरे बड़े छोटे भी हैं, मैं आगे आपसे बात कर लेंगे। तो अगले दिन फिर इनने मुझे फ़ोन करा कि आ जाओ ये वो फलाना ढिंगरा। मैंने कहा जी मैं तो आ नहीं सकता, बड़े छोटे आगे बात कर रहे। अरे तुम्हारे पास इतना टाइम नहीं है, मुझे पूरे प्रदेश देखना पड़ता है। मैंने चलो देखना पड़ता होगा तुम्हें। तो फिर अगले दिन मुझे नौबत नहीं आने दी ना, आने के बाद 500-400 गुंडे, किसी से पता कर लो नौर में जाके, 500-400 गुंडे लेकर राइफल कट्टे पट्टे, वो तो आपको पता ही है।
है जी, सही कह रहे हैं गलत है?
सही है, बिल्कुल हकीकत है।
हकीकत है एक सरकारी संपत्ति भी कब्जाना।
सरकारी संपत्ति भी कब्जा रखी जो उसने ठेके लीज पर ले रखी थी।
जिस।
आपका नाम क्या है?
राजेंद्र गिरी गोस्वामी।
गोस्वामी जी, क्या समस्या आपको?
जी समस्या ये है जी मेरी भी ज़मीन वो कब्जाने चाह रहे हैं और मुझे भी धमकी दे रहे हैं मैं भी पीड़ित हूँ।
अच्छा,
अब हम तो दो चार परिवार हैं हमारे हमने तो निर्णय लिया अगर हमारा समाधान नहीं होता कहीं से भी तो हम तो अपने घर बार बेच कर कहीं और शिफ्ट हो जाएँगे। कौन लड़ेगा उससे? कौन अपने बच्चे मरवाओगा? एक एक बच्चे हमारा एक बच्चा मेरा भी फौज से रिटायर होकर आया। तो हम ऐसी स्थिति क्यों पैदा करें? हम तो रिक्वेस्ट कर रहे हैं शासन प्रशासन से कि हमें न्याय मिलना चाहिए।
आज प्रदेश कार्यालय पे पहुँचे हैं भारतीय जनता पार्टी के, तो उनके प्रदेश अध्यक्ष से आपने बात की, तो उन्होंने क्या आश्वासन दिया आपको?
जी जी। आश्वासन दिया कि हम उन्हें बुलवा कर बताएँगे कि भाई तुम्हारी ये शिकायत क्यों आ रही है, ऐसा तुम क्यों कर रहे हैं, हम आपका समाधान करेंगे। हमें पूरा विश्वास है कि मैं हमारी बात उस तक पहुंचा कर और हमारा समाधान निकलवाऊंगे।
चलिए, काफ़ी लोग हैं जो खानपुर के रहने वाले हैं और खानपुर में जिस तरह से कुंवर प्रणव चैंपियन को लेकर के आरोप लग रहा है, कई लोग हैं, इन्होंने अपनी अपनी बात रखी है। इनका कहना है कि जो इनकी ज़मीनें हैं उन पर पूर्व विधायक व उसके आदमी लगातार कब्जा कर रहे हैं। अब इसमें कितनी सच्चाई है, खैर ये तो जांच का विषय है। फिलहाल इन्होंने अपनी शिकायत Uttarakhand भाजपा के प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट के सामने रखी है। भट्ट जी का इस पर क्या कहना है, उनसे भी इसकी जानकारी ले लेते हैं और उनसे भी पूछ लेते हैं कि उनका इस पूरे विषय पर आखिर क्या कहना है और जो आरोप लगे हैं उसको लेकर के आगे वो क्या करने वाले हैं। Uttarakhand में कुंवर प्रणव चैंपियन को लेकर के हमेशा से कई बातों पर विवाद रहा है। आज कुछ लोग भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश कार्यालय पर पहुंचे, जिन्होंने आरोप लगाया कि पूर्व विधायक खानपुर उनकी ज़मीनों पर कब्जा कर रहे हैं। इसकी शिकायत उन्होंने भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट जी से की है। भट्ट जी हमारे साथ हैं, तो क्या वो शिकायत है और भट्ट जी इस पर क्या निर्णय लेने वाले हैं, इस बारे में उनसे ही बात करते हैं। सर, प्रणव चैंपियन को कई बार आप नोटिस जारी कर चुके हैं, कई बार उनके खिलाफ अनुशासनात्मक कार्रवाई हो चुकी है और आज फिर से कुछ लोग अपना दुख लेकर के, दुखड़ा लेकर के आपके पास आए हैं, तो इस विषय पर आपकी क्या बात हुई और किस तरह से आप आगे इसमें कार्रवाई करने वाले हैं?
देखिए, जो लोग कार्यालय के अंदर आए वो BJP के ही कार्यकर्ता थे। उनके द्वारा मुझे एक मांग पत्र दिया गया। मैं उस बात की भी पुष्टि करने की स्थिति में नहीं हूँ, क्योंकि जब तक मैं चैंपियन जी को बुला के बातचीत पूछताछ नहीं करूँगा तो मुझे इस विषय में कुछ कहना नहीं है। इतना जरूर है कि किसी की ज़मीन में कोई कब्जा करता है तो उसके लिए कानून के दरवाजे खुले हुए हैं। और कई बार किसी व्यक्ति को अगर केवल शिकायत मात्र करनी है, एक आधार वो होता है, एक सत्यता का आधार अलग होता है, जिसके भाई अगर मैं किसी की ज़मीन कब्जा कर रहा हूँ तो मुझे अधिकार है कि मैं उसकी रिपोर्ट दर्ज करूँ, उसमें कानूनी पहलू होगा। तो किसी की ज़मीन पर कोई जबरन कब्जा कोई कर नहीं सकता है। मैं इस बात को मान नहीं मान नहीं सकता कि कानून भी अपनी जगह है, लेकिन क्योंकि कार्यकर्ताओं को विशेष संज्ञान में लाया तो उसकी जरूर हम जाँच पड़ताल करेंगे।
हमारे साथ बात करने के लिए भारतीय जनता पार्टी के प्रदेश अध्यक्ष महेंद्र भट्ट जी थे, जिन्होंने कहा कि मेरे संज्ञान में इस बात को लाया गया है, मैं प्रणव चैंपियन को बुला करके इस विषय पर बात करूंगा। फिलहाल जो शिकायत करता था उनके पास कानूनी रूप से कई विकल्प खुले हैं, वो वहां भी जा सकते हैं, लेकिन इसको लेकर के उन्होंने बात करने के लिए कहा है कुंवर प्रणव चैंपियन से। Danish Khan, ABP live, Dehradun.
For exclusive and insightful videos, subscribe to our new channel ABP Live Premium.